Welcome to my student. जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि सेट बी का जो है ये आपका सॉल्यूशन नंबर सेक्शन बी हमें समझाना था। इससे पहले हमने सेक्शन ए आपको समझा दिया था बच्चों, उसका सॉल्यूशन कैसे करना है ये चीज़ मैंने बता दिया था। अब हम आपको सेक्शन बी के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ में, कहीं जाइएगा नहीं, पूरा देखिएगा। तो बच्चों ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन आपके सेट बी का है और इसका देखिए सोल्यूशन कैसे डिस्कस कर आ, कैसे बनेगा। तो जैसा पहले आपके सामने एक ग्राफ लिखा हुआ है, इसका हमें सोल्यूशन बनाना है इसका, और इसका हमें ग्राफ ड्रा करना है, ठीक है। तो इसका ग्राफ देखिए, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा। हम इसे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा उसका हम फिर ग्राफ बनाएंगे। इसको हम सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने पर जो रिजल्ट आएगा उसका हम क्या बनाएंगे, ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए इसमें इक्वेशन फर्स्ट को सॉल्व किया गया है। इसमें थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री टू जा सिक्स और फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर एक्स और ये माइनस माइनस प्लस। ज़्यादातर बच्चों ने यही गलती कर दिया है कि फोर थ्री जा ट्वेल्व को मल्टीप्लाई नहीं किया है, तो माइनस माइनस है प्लस, तो माइनस बारह प्लस बारह कैंसिल हो जाएगा, छः एक्स माइनस फोर एक्स, छः एक्स में से फोर एक्स घटेगा, टू एक्स आ जाएगा, greater or equal to zero, तो ये अपान में चला जाएगा, x greater or equal to zero. तो इक्वेशन फर्स्ट का ये आपका क्या बन गया, ये बन गया इक्वेशन बन के आई, इक्वेशन फर्स्ट का ये बच्चों रिजल्ट बन के आया, इसको आपको सॉल्व करना था। इक्वेशन फर्स्ट का रिजल्ट ये बन के आ रहा है, ठीक है। अब हम इक्वेशन सेकंड को सॉल्व करेंगे। इक्वेशन सेकंड में सबसे पहले यहाँ पर वन को आप देख रहे हो ना, वन वन को हम इधर ट्रांसफ़र कर देंगे, इधर की तरफ, इधर की तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री माइनस वन टू आ जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए टू एक्स बाई फोर लिखा है तो ये टू टू कैंसिल हो जाएगा, फिर इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, x greater equal to four आपका आ चुका है। तो आपके अब ये दो लाइन बन के आते हैं, एक लाइन ये बना हुआ है, एक लाइन ये बना हुआ है। इस दोनों लाइन का हमें क्या करना है, ग्राफ ड्रा करना है। तो आप देख लीजिए इसका ग्राफ ऐसे ही होगा और फिजिबल जो रीजन बनेगा वो यू बन के आएगा, यहाँ फिजिबल रीजन इसका लागू होगा। तो यहाँ पर हम डॉटेड करेंगे बच्चों, एरर एरो का यूज़ नहीं करेंगे। और प्रॉपरली आप इसको खींचिएगा तो स्केल रख के खींचिएगा, हाथ से नहीं खींचना है, इसको स्केल रख के खींचना है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, आलस के मारा स्केल ही नहीं यूज करते हैं एग्जामिनेशन में, भूल जाते हैं कि स्केल स्केल के बजाय इसे हाथ से खींचना चालू कर देते हैं। तो एग्जामिनर जब कॉपी चेक करेगा वो जान जाएगा कि आपने स्केल से नहीं हाथ से खींचा है, आपके अंदर इतना आलसपन भरा हुआ है कि आप स्केल का यूज़ भी नहीं कर सकते हो, ठीक है। और प्रॉपरली स्केल पर रख के सेंटीमीटर का मेजरमेंट ज़रूर करिएगा।
इसका सेंटीमीटर का मेजरमेंट ज़रूर करना है। तो इस तरीके से बच्चों ये सवाल का सोल्यूशन कंप्लीट होता है। अब इसके बाद में सोल्यूशन ऑफ रीजन लिखेंगे, solution lies of the area A B C. अब देखिए दूसरा वाला क्वेश्चन क्या करना था, दूसरे के बी, ये आपका गिवन क्वेश्चन है। दो नंबर के बीच में ज्योमेट्रिक मीन है तो अंडर रूट ए बी आएगा, ए की पावर वन बाई टू, बी की power one by two by one, cross multiply कर देंगे इधर और बोथ पक्षों में इसको ट्रांसफ़र करेंगे। ठीक है, इसको इधर से इधर क्या किया गया है, इसको इधर लेकर आए हैं और बी की पावर, पावर को इधर लेके आए हैं। ठीक, तो ये हो जाएगा, ए की पावर एन को कॉमन कर लेंगे, यहाँ पर बी की पावर एन को क्या करेंगे, कॉमन कर लेंगे। बी की पावर एन को क्या करेंगे, यहाँ पर बी की पावर एन लिखा है और बी की पावर एन यहाँ लिखा है, तो बी की पावर एन को यहाँ निकाल लेंगे, तो ये बचेगा, ये बचेगा। ठीक, फिर एलसीएम ले लेंगे, जो कट रहा है उसको काट देंगे बच्चों। ठीक है, यहाँ देखिए ये दोनों सेम दिख रहा है ना, इन दोनों को क्या करेंगे हम काट देंगे, क्रॉस कर देंगे। और क्रॉस करने के बाद में देखिए हमने अपॉन करके काटा है, तो दोनों पक्षों में कंपेयर करा देंगे, एन बराबर बेस सेम आ जाएगा, एन बराबर वन बाई टू। तो इस साल का बच्चों ये हिट क्वेश्चन है, इसको आप बिल्कुल तैयार करके जाइएगा, हो सकता है आपके एग्जामिनेशन में आ जाए। और ये दूसरे का जो सी है, दूसरे का जो सी वाला सवाल था, आप सेट बी को सामने रखिएगा, और दूसरे के सी वाला सवाल बहुत वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मुझे लग रहा है कि इस साल आएगा, तो इसलिए 2021 का ये हिट सवाल है बच्चों, इसको लगाइएगा ज़रूर। अब सर्किल जो है दो पॉइंट से होके जा रही है, four comma one, six comma five से होके जा रही है। ठीक है, तो यहाँ सर्किल खींच, लाइन खींच दिया गया, four comma one, six comma five खींच दिया गया, और centre of the line four x plus y equal to sixteen है। ठीक है, तो ये सेंटर से होके जा रहा है, ये जो लाइन है ये कहाँ से होकर जा रहा है, सर्किल के सेंटर से होके जा रहा है। तो जहाँ एक्स लिखा है वहाँ एच आ जाएगा, जहाँ वाई लिखा है वहाँ के हो जाएगा। तो आप ध्यान दीजिएगा, इक्वेशन ऑफ द सर्किल ये होती है, एक्स माइनस एच का होल स्क्वायर, वाई माइनस के का whole square equal to R square. ये इक्वेशन ऑफ द सर्किल होती है बच्चों। ठीक है, तो इसमें उठा के पुट कर देंगे, चार कामा एक से पास हो रहा है तो जहाँ एक्स लिखा है वहाँ चार रखेंगे, जहाँ एक्स लिखा है वहाँ चार रखेंगे, और जहाँ वाई लिखा है वहाँ पर वन पुट करेंगे। ओके, तो फोर माइनस एच का होल स्क्वायर, वन माइनस के का होल स्क्वायर आ जाएगा। इसको खोल देंगे तो इसी प्रकार से ये जो सर्किल है कहाँ से होकर जा रहा है, छः कमा पाँच से होकर जा रहा है। तो जहाँ एक्स लिखा है वहाँ क्या पुट करेंगे, छः पुट करेंगे। जहाँ एक्स लिखा है वहाँ छः, जहाँ वाई लिखा है वहाँ अगली डिजिट पुट कर देंगे, पाँच पुट कर देंगे, तो आपका ये बन के आ जाएगा इक्वेशन। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व, और लाइन जो है पास हो रही है चार कामा इससे यहाँ से पास हो रही है, ठीक है, तो ये लाइन बन जाएगा। अब इन दोनों इक्वेशन को सेकंड और थर्ड को घटा देंगे आपस में, तो ये लाइन बन के आएगी। अब अगला ये पांचवा और चौथे को सॉल्व करना है, चौथे पांचवे को सॉल्व करके एच और के का मान निकालेंगे। एच और के का मान निकल चुका है, अब उठा के इक्वेशन सेकंड में पुट कर देंगे। इक्वेशन सेकंड आपका ये है, एच और के का मान पुट कर देंगे, आर का मान निकल जाएगा। तो जब ये तीनों मान निकल गया, अब इसको उठा के रख देंगे इक्वेशन ऑफ सर्किल में। आप देख रहे हो एक्स माइनस एच का whole square, y minus k का whole square equal to r square, उठा के पुट कर देंगे, एक्सपेंड कर देंगे, आपका ये सर्किल का क्वेश्चन आ जाएगा। तो बच्चों इसको दो तीन बार प्रैक्टिस कर लीजिए, ये इस साल का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्किल वाला आएगा ज़रूर, एक क्वेश्चन फंसना ही फंसना है, ठीक है। तो इसको आप बिल्कुल तैयार करके जाइएगा, मेरा आशीर्वाद आपके साथ है। प्रैक्टिस खूब करिए, अच्छा लगेगा तो शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है। अब दूसरे के डी का सवाल, बच्चों ये सवाल हंड्रेड परसेंट आना ही आना है, वाई वन वाई टू पे एक सवाल बनेगा ही हंड्रेड परसेंट, मैं लिख के बता दूँ। तो ये सवाल आप बिल्कुल तैयार करिएगा, एक को वाई वन माना जाएगा, एक को वाई टू माना जाएगा, इसका डिफ्रेंसिएशन कर देंगे, वाई वन को अलग लिखेंगे, टेकिंग लॉग बोथ साइड ले लेंगे, साइन एक्स आगे गिरेगा, साइन एक्स आगे गिरेगा, आप देख पा रहे हो साइन एक्स यहाँ है, साइन एक्स यहाँ आ गया और लॉग एक्स यहाँ बचा रहेगा। तो यहाँ पर एक को फर्स्ट मानेंगे, एक को सेकंड मानेंगे, फर्स्ट गुणे सेकंड का डिफ्रेंसिएशन प्लस सेकंड गुणे फर्स्ट का डिफ्रेंसिएशन, और वाई वन को यहाँ तिरछा गुणा कर देंगे, तो ये बन के आ जाएगा d y one by d x, x की पावर साइन एक्स, ये बन के आएगा। ऐसे वाई टू को उठा लेंगे, वाई टू बराबर क्या आएगा, साइन एक्स की पावर एक्स आएगा, ठीक। इसमें भी दोनों पक्षों में लाग ले लेंगे, दोनों पक्षों में लॉग ले लेंगे बच्चों, लॉग ले लेंगे तो लॉग वाई टू आ जाएगा, एक्स आगे गिरेगा और लॉग साइन एक्स होगा। तो एक फर्स्ट है, एक सेकंड है, यहाँ फर्स्ट इंटू सेकंड का डिफ्रेंसिएशन करेंगे और आपका ये रिजल्ट बन के आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा ये d y two by d x निकल गया, ये d y two by d x निकल गया, इससे पहले d y one by d x था, और दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। बच्चे ऐड करना भूल जाते हैं और लास्ट में रिजल्ट नहीं लिखते हैं, इसलिए दो नंबर टीचर को क्या करना पड़ता है, काटना पड़ता है। तो इस तरीके से ये दो सवाल है बच्चों, दोनों में से एक फंसना ही फंसना है। आप इसको हंड्रेड परसेंट तैयार करके जाइएगा। अब ये मीन वैल्यू थ्योरम आता है, दूसरे का ई क्या था, मीन वैल्यू थ्योरम था। तो इस मीन वैल्यू थ्योरम को कैसे लगाना है आप देखिए इसको। सबसे पहले बढ़िया अच्छे राइटिंग में अपने हाथों से स्टेटमेंट लिखिएगा। सबसे पहले आपको क्या लिखना है बच्चों, स्टेटमेंट लिखना है, फिर पॉइंटिंग करिए, वन टू थ्री कंटिन्यूअस लिखिए, डिफरेंशिएबल लिखिए और एफ डैश सी लिखिए, ठीक है। एफ डैश सी लिखेंगे, एफ डैश सी लिखने के बाद में आपका ये इसमें एफ डैश सी को सेटिस्फाइड कराना होगा, कंडीशन थर्ड है, ठीक है।
तो सारे पॉइंट निकालेंगे। इसमें ए क्या है, ए क्या है उसको लिखिए, ए क्या है उसको लिखिए, बी क्या है उसको लिखिए, एफ माइनस टू निकालिए, एफ प्लस टू निकालिए और इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, एफ डैश एक्स आपका इतना आ जाएगा, एक्स के यहाँ पर सी, एक्स के यहाँ पर सी आ जाएगा, ठीक, और आपका three c square six minus six c इतना बन के आ जाएगा। तो three c square minus one equal to twelve by four cut जाएगा, चार तीन बारह आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारे सी की वैल्यू आ जाएगी, सी बराबर plus minus under root one by four lies between minus two and plus two. इस तरीके से ये मीन वैल्यू थ्योरम हो जाएगा, मीन वैल्यू थ्योरम सेटिस्फाइड होता है। तो इस तरीके से बच्चों सेक्शन सी चालू हो जाएगा, सेक्शन बी कंप्लीट होता है। पाँच सवाल थे, मैंने पाँच सवाल आपको तैयार कराया और इसको आप लिखिएगा, लिख लिख के प्रैक्टिस करिएगा, कोई कमी रहने ना पाए, और इसको प्रैक्टिस करते रहिए बच्चों, मेहनत करते रहिए। आप लोग का, आप लोग का अच्छा नंबर आना है। इस अब थ्री तीसरे का ए देखिए, इस ये फंडामेंटल थ्योरम ऑफ उसका सवाल है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले ये क्वेश्चन दिया था, ज़्यादातर बच्चों लगा नहीं पाए हैं। इसमें क्या करेंगे, रूट टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे सबसे पहले एक्स के अंदर, और ये इक्वेशन बन के आएगी। यहाँ से इसका तुलना करा देंगे, क्या कराएँगे, इसका तुलना करा देंगे मानक इक्वेशन से, और यहाँ पर उठा के श्रीधराचार्य पे उठा के पुट कर देना है। तो बच्चों कोई सवाल छोड़िएगा नहीं, जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं उनको सारे क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करके आना है, कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये बन के आ गया, x का मान आ जाएगा, x के दो मान आ जाएँगे। तीसरे का b है बच्चों, ये तीसरे के b को इसको हल करना था, बच्चे एलसीएम नहीं ले पाते हैं, तो ये एलसीएम लेना सीख लीजिए, हम सिखाने की कोशिश करेंगे आपको। तीन, यहाँ देखिए, तीन को इधर तिरछा गुणा और दो को इधर तिरछा गुणा, यहाँ एलसीएम, यहाँ एलसीएम लिया गया, पाँच चौके बीस आया बटे पाँच आया, ठीक। अब पाँच का गुणा इधर करा देंगे, पाँच दूनी दस और बारह पंचे साठ, तो ये फ्रैक्शन को हमने ख़त्म कर दिया। तीन एक्स यहाँ गया और बीस तेईस साठ यहाँ आ गया। यक्स को यक्स के साथ लगा देंगे, ये आपका टेन एक्स लिखा है, इस एक्स को इधर लेकर आएँगे, माइनस नाइन एक्स हो जाएगा, माइनस सिक्सटी को इधर ले जाएँगे, प्लस सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से एक सौ बीस x greater or equal to x आ गया, तो x less or equal to one twenty आ जाएगा, माइनस निगेटिव आ गया। तो इस तरीके से इसको नंबर लाइन पे हम क्या कर देंगे, ड्रा कर देंगे। इसके बाद में चौथे का ए था, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एपी का। दो सीरीज का सम का रेशियो दिया गया है, एस एन बटे एस एन डैश, और उसका पहला पद हमने ए वन ए टू माना है, common difference D one D two माना है, ठीक है। उठा के फार्मूले पे पुट करेंगे, उठा के फार्मूले पे एस एन और एस एन डैश पे उठा के क्या करेंगे, पुट करेंगे। ठीक है, अब पुट करेंगे तो आपका ये दो, एक रिजल्ट ये बन के आएगा, एक रिजल्ट ये बन के आएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अट्ठारहवें पद का रेशियो निकालना है। तो अट्ठारहवां पद क्या होगा, A one plus N plus A N equal to A plus N minus one into D होता है। तो यहाँ पर ए प्लस अट्ठारह minus one into D one हो जाएगा, ऐसे ए टू प्लस अट्ठारह माइनस वन डी टू हो जाएगा। तो इस तरीके से ये निकल गया। अब हम, हमें यहाँ सत्रह आ रहा है, आप सत्रह देख रहे हो, मैं मेंशन करा के दिखाता हूँ, ये आपका सत्रह लिखा हुआ है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, जो ये ऊपर वाली वैल्यू थी जिसमें हमने कॉमन किया था N minus one by two को इक्वल टू क्या पुट कर देंगे, सत्रह पुट कर देंगे। ठीक, क्या पुट कर देंगे, सत्रह पुट कर देंगे और सॉल्व करके एन का मान निकाल देंगे। एन बराबर कितना आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। और उठा के पैंतीस पुट कर देंगे तो आपका ये रेशियो बन जाएगा। ठीक है, पैंतीस गुणे पाँच प्लस चार, नौ गुणे पैंतीस प्लस छः, तो वन सेवेंटी नाइन बटे तीन सौ इक्कीस, ये आपका रेशियो आ गया। तो इस तरीके से ये सवाल कंप्लीट होता है। ये भी इस साल का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सवाल फंस सकता है, इसलिए आप प्रैक्टिस करेंगे। चौथे का भी ये सीक्वेंस का सीरीज का सवाल है। इसमें पहले पहले पद को उठाएंगे, पहला पहला पद देखिए इसमें क्या है, वन टू थ्री था और टू थ्री, इसका एनवा पद यूँ लिखेंगे, इसका ये पद ये लिखेंगे, एन बराबर कितना आ जाएगा, N N plus one by two, तो एन स्क्वायर प्लस एन आ जाएगा। और फिर इसका समीशन ले लेंगे, वो दोनों पक्षों में समीशन ले लेंगे तो एस एन बराबर आ जाएगा, समीशन लेने पर ये वैल्यू आ जाएगा, वैल्यू आ जाएगा, इस पूरे को सॉल्व कर देंगे। पांचवें का ये सवाल भी इम्पोर्टेंट था, इस क्वेश्चन को पढ़िएगा। दो पॉइंट थे, इसको कट करना था और एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट करते हैं तो दोनों पॉइंट का क्या निकाल लिया गया है, यम वन निकाल लिया गया है। यम वन का मतलब स्लोप निकाला गया है और दूसरे लाइन का स्लोप निकाल देंगे, दोनों एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट कर रहे हैं तो एम वन एम टू नब्बे डिग्री का कॉन्सेप्ट क्या होता है, एम वन एम टू बराबर माइनस वन। सॉल्व करके यहाँ से एच का मान निकल जाएगा। इसके बाद में तीसरे का बी आप क्वेश्चन पढ़िएगा, फिर सोल्यूशन देखिएगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। ये पैराबोला है, पैराबोला पाँच कमा दो से पास होता है तो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। यहाँ से ए का मान आया, ए का मान उठा के समीकरण फर्स्ट में पुट कर देंगे। बहुत आसान सवाल था, ये दो नंबर में होना चाहिए था लेकिन इसको दस नंबर में दिया गया है। इसी तरीके से छठे का ए है, इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट एडजस्ट करानी पड़ती है। ठीक है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट आप इसको बच्चों आप ध्यान से देखिएगा, तीन पे फंक्शन ब्रेकडाउन है, तो तीन के एल एच एस और तीन का आर एच एल ये आपको निकालना है। यहाँ इक्वल टू लिखा हुआ है, यहाँ इक्वल टू लिखा हुआ है, तो एक्स के यहाँ पर इक्वल टू वाला ये सॉल्व कर दिया गया। अब इसके बाद में एल एच एल निकाला गया, एल एच एल मतलब पीछे से, तो x tends to three minus one, L H L निकल गया। इसके बाद में आर एच एल निकाल देंगे तो थ्री प्लस वन आ जाएगा। तो फंक्शन जो है कंटिन्यूअस है, एल एच एल बराबर आर एच एल फंक्शन की वैल्यू, तो यहाँ से रिलेशन बन के आ जाएगा। इसके बाद में सातवें का बी सवाल है, फंक्शन में मैक्सिमा मिनिमा निकालना है, मैक्सिमा मिनिमा निकालना है, तो मैक्सिमा मिनिमा नहीं है, ये कोई लाइन है जो इसके पैरेलल है, तो इसका d y by d x निकाला गया, एम वन आ गया। दूसरा लाइन के पैरेलल है तो उसका स्लोप बराबर करके निकाल देंगे और फिर इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकल जाएगा। तो इसको आप लगाइएगा बच्चों, सोल्यूशन देख लीजिए, सोल्यूशन देख के प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब इसके बाद में छठे का बी था, ये मैक्सिमा मिनिमा है। मैक्सिमा मिनिमा बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है और आसान भी बहुत है, थोड़ा डिफ्रेंसिएशन पे काम करना पड़ेगा आपको। इस फंक्शन का डेरिवेटिव करेंगे, एक बार डेरिवेटिव करेंगे, फिर दूसरी बार डेरिवेटिव करेंगे। ध्यान दीजिएगा मैक्सिमा मिनिमा आप देखिए तो सबसे पहले क्या करेंगे, फंक्शन को एक बार डिफ्रेंसिएशन कर दीजिए। बच्चों मैक्सिमा मिनिमा आएगा तो फंक्शन को एक बार डिफ्रेंसिएशन, दो बार डिफ्रेंसिएशन। जैसे तुमने एक बार दो बार डिफ्रेंसिएशन किया, एक दो नंबर गिर गया आपकी झोली में, भले पूरा सवाल ना लगा पाओ लेकिन सवाल अटेम्प्ट करना तो सीखो। मैक्सिमा मिनिमा के लिए फंक्शन को एक बार डेरिवेटिव करेंगे, दो बार, और जो पहला डेरिवेटिव है उसको बराबर जीरो पुट कर देंगे। ठीक है, तीन नंबर आपको यहाँ से उठेगा और यहाँ से सॉल्व करके यक्स का मान निकालेंगे। यक्स का मान निकाल के डबल डेरिवेटिव वाली जो है वैल्यू थी बच्चों, ये डबल डेरिवेटिव वाली वैल्यू जो थी क्वेश्चन थर्ड लिखा हुआ है, इसमें उठा के पुट कर देंगे तो यहाँ से आपका ये निगेटिव आ जाएगा। तो इसका मतलब फंक्शन क्या है, मैक्सिमा है। निगेटिव आने पे मैक्सिमा होता है और पॉजिटिव आने पे क्या होता है, मिनिमा होता है। और फिर मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए क्वेश्चन फर्स्ट में उठा के पुट कर देंगे, मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगा। इसके बाद में बच्चों ये साथ में एक ए है, इसको प्रूविंग वाला सवाल था। इसको प्रूविंग में आपको इतना प्रूव करके लाना था, तो ये फंक्शन लिखा हुआ है, इसको एक बार अवकलन करेंगे, दो बार अवकलन करेंगे, एल एच एस उठा के पुट कर देंगे, आपके एल एच एस में वैल्यू उठा के पुट कर देंगे, आपको आर एच एस मिल जाएगा, बराबर जीरो पुट कर देंगे। तो बच्चों इस तरीके से मैंने आपको सेट बी का सोल्यूशन थोड़ा समझाने की कोशिश किया। इसको अगर मैं लिख के बताता तो आपको ज़्यादा समझ में आता, लेकिन उतना समय मेरे पास बचता नहीं है, लेकिन मैंने आपको समझाने की कोशिश किया है। तो कैसा लगा आपको मेरा वीडियो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और सुधार करने की ज़रूरत होगी वो भी लिख दीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा। बच्चों शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, और ये जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताया है ये दूसरों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि और बच्चों को लाभ मिल सके। और ये सवाल इंपॉर्टेंट है, आप पूरा पढ़ के जाइए, प्रैक्टिस करके जाइए। मेरी शुभकामना आपके साथ है। Thank you very much.